टाइटन मेटिसिटी हौस्पितल साथ ही अतंदरन रूबोटिक मशिन घोडबंदर रोडे तिल टाइटन मेटिशीटि या फ़स्पितलने गुडगीया चा उप्रेशन साथ ente नवीन रूबोटिक मशिन आड लआहे ही मशीन अतिशे अध्यावद असुन गुडगियां ती लेगामेंट कीमा खुटला ही टुशुची काटछाट न करता ते बाजुला करूं हे ओपरेशन केले जाता और नवीन वाट्या बसोले जाता इता इतर मैन्योल ओपरेशन मधे पेशेंट से ओपरेशन केले आनंतर महिना भरानंतर ताना हलग भुडग सालता इते पड़ या रोबोटीक मशीन मुड़े पेशेंट डूसरास जिवशी व्यवस्थित सालुशक्तो आसे स्पेशालिस्ट डॉक्टर बकूल अरोरा याननी सांगितले ता टाइटन मेडिसेटी होस्पेटल मधे आनलेली ही मशी मंचे जाना गुडग्याचा आजार आहे तैंचा वाट्या बदलाईचा असती तैंचा साथी वरधानस आहे त्यामने होस्पेटल चा डॉक्टरस ने या मशीन से नव विग्नहरता असे ठेवले आहे ही मशीन ठाणा तस नवे तो संपुर्ण भारता प्रतमास कासार वडो ये तिल टाइटन मेडिसिटी होस्पेटल मादे उपलब्द सालिया है त्यामने मुंबई ठाणे आजुबाजुचा शहरात या सम्मधित आजार असलले रूगण वेदना विरहित आपरेशन मशीन वारे करूशकता असे टाइटन मेडिसिटी होस्पेटल से डारेक्टर अ ये लोग का ना आवाहन के लिया है कि गुड़िया शे सम्मधित आजर असलले व्यक्तिन नी या वबद उप्चार कुरुण ध्यावेद आणि आनंदी जीवन सगावे अपनों का पूरा चिट्टा पिट्टा हमें पता चल जाता है कि कितने डिफॉर्मिटी है कितनी बोन डिंसिटी है सारी डीटेल्स हमें पता चल जाते हैं और ये रोबोट जो एक 3D मॉडल बनाता है और इस पेरी मॉडल की उतना हमको सर्जरी पूरा प्लानिंग करते हैं, कितना मिली मेटर बौन कट करना हैं, कितना अक्यूरेसी देना हैं, कितना नहीं बेंटिंग आएगा, सारी चीजे हमें CT Scan के यह मॉडल के उपर हमें पता चल जाती हैं, और इसका जो रोबोटिक का जो cutting tool है वो sub millimeter accuracy यानि कि एक millimetre से कम की accuracy भी देद सकता है यानि कि इस वेरी precise, very accurate जो इसका जो cutting tool है वो accurately bone को cut करता है और जब bone cutting accurate होती है तो implant का fit काफी accurate मिलता है इस technology में घुटनों की mass patient और गुटनों की ligaments बिल्कुल cut नहीं होते जिससे पेशेंट्स की recovery भी काफी fast होती है यानि कि 3-6 घंटे के बाद पेशेंट्स चलना शुरू कर सकते हैं अगले दिन सीडियां चड़ना उतरना शुरू करते हैं और आम तोर पे 3 दिन में hospital से छुट्टी मिल जाती है